नमस्कार, next9news देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ प्रांशी राठौर। उत्तर प्रदेश की 80 लोकसभा सीटों पर दाव खेलने की तैयारी में है बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो mayawati. mayawati न सिर्फ bjp के लिए एक बड़ी चुनौती बनी हुई है, बल्कि समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के लिए भी। जानकारी दे दें कि अब mayawati ने चुनौती दे दी है उन्हीं के समर्थन में अपने बयान देने वाली सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ओपी राजभर को। अक्सर ओपी राजभर mayawati के समर्थन में बयानबाजी करते हुए नजर आते हैं। आपको जानकारी दे दें कि ओपी राजभर ने ये तक कहा था कि सोनिया गांधी, ममता बनर्जी, अखिलेश यादव को उनसे जाकर मुलाकात करनी चाहिए और उन्हें गठबंधन में शामिल करा लेना चाहिए, वहीं उन्हें पीएम पद की दावेदारी के लिए भी आगे करना चाहिए। लेकिन अब ओपी राजभर जो एनडीए का हिस्सा हैं, अब ओपी राजभर को mayawati ने चुनौती दे दी है। दरअसल आपको बता दें कि mayawati की तरफ से लगातार 80 लोकसभा सीटों के लिए उम्मीदवारों के नाम घोषित किए जा रही हैं और अब उन्होंने दाव खेल दिया है घोसी लोकसभा सीट पर, जहां से उम्मीदवार हैं ओपी राजभर के बेटे अरविंद राजभर। वहीं दूसरी ही तरफ समाजवादी पार्टी की तरफ से राष्ट्रीय सचिव, अ, राजीव राय को उम्मीदवार बनाया गया है। ऐसे में mayawati ने अब अपना यहां पर, अ, देखा जाए तो पासा भी खेल दिया है। आपको जानकारी दे दें, mayawati ने यहां पर बालकृष्ण चौहान को उम्मीदवार बनाया है। बालकृष्ण चौहान जो हाल ही में कांग्रेस का दामन छोड़कर बहुजन समाज पार्टी में शामिल हुए हैं और अब बालकृष्ण को घोसी से उन्होंने उम्मीदवार बना दिया है। देखना होगा कि आखिरकार यहां से बहुजन समाज पार्टी जीत हासिल कर पाती है या फिर नहीं। 2019 के लोकसभा चुनाव में देखा गया था कि 37 सीटों पर जीत हासिल की थी समाजवादी पार्टी ने और 10 सीटों पर बहुजन समाज पार्टी जीतती हुई नजर आई थी। गठबंधन में इन्होंने जीत हासिल की थी, लेकिन इस बार देखना होगा कि समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी आमने सामने हैं। वहीं यहाँ पर ओपी राजभर के बेटे अरविंद राजभर मैदान में है। देखते हैं कि आखिरकार इस सीट से जीत किसकी होती है। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए next9news।